में भी जनादेश हमारे प्रक्ष में है सरकार हारी है वहाँ छोटे सरकार जीते हैं अनंत बावू पांच बार से विधायक थे उनको जेल भेजा गया इसकी साहनभूती का असर उन पर दिखाई परा है माने नितिश कुमार जी चुनाव पर चार मन नहीं गए लेकिन सब को फोन करकर की डायरेक्ट बात किये हुनका फोन भी रिकर्डिंग है नमस्कार अपने इस पोनेशन देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ बंदना बिहार में दो सीटों पर उप्चुना हुए जहां गोपाल गंज में बीजेपी की जीत हुई वहीं मुकामा में बीजेपी को करारी हार हुई है वहां से महागटबंधन के प्रतियासी जीत दर्ज किये हैं हमारे साथ बात करने के लिए हैं बिहार बिधान सभा के नेता प्रतिपक्ष बीजेए कुमार सी गोपाल गंज और मुकामा दोनों जगह वहां की जनता ने बीजेपी के पक्ष में जनादेश दिया है दोनों जगह महागटबंधन की सरकार हार गई है गौपाल गंज हम जीते हैं मुकामा में भी जनादेश हमारे पक्ष में है सरकार हारी है वहाँ छोटे सरकार जीते हैं अनंद वावू पांच बार से विधायक थे उनको जेल भेजा गया इसकी साहनभूती का असर उन पर दिखाई पड़ा है 37,000 की जीत 16,000 में बदल दिया बीजेपी ये हमारी जीत है दोनों जगह जनता देश के प्रदानमंती नरंदर मोदी जी के विचारधारा पर मुहर लगाई है और ये 24-25 का असपस्ट संकीत है देखे हमारे नेता और हमारे विचारधारा राष्ट बाद के पत पर चलने वाले जो भी लोग आते हम स्वागत करते हैं और सभी लोग जुट करके मा भारती के सभी संतानों के हित में सबका साथ सबका विकास का संकल्प लेने के लिए हम धनवाद भी देते हैं नितिश कुमार जी चुनाव परचार में नहीं गए लेकिन सब को फोन करकर के डाइरक्ट बात किये हूंका फोन भी रिकर्डिंग है और उनके तंत्र जिस तरह से परसासिनिक तंत्र ने सम्मयागर में जा करके जिस तरह से उत्पात मचाया भैभीत किया लोगों को माबहनों के घर में गूश करके जिस तरह से आतंकित किया सारे तंत्र सरकार के लगने के बाद भी 63 जार बोट मकामा में लाकर हम जीत के मुहाने पर पहुँचे मुकामा में महा गठवंधन और सरकार हार गई भारतिये जनता पाटी की जीत हुई है वहां छोटे सरकार जीते हैं सहान प्रभूती और जेल में जाने के कारण तो आप सुन रहे थे क्या कुछ करना था नेता प्रतिपक्ष बिहार विधान